दिल्ली में कोहरे का रैड अलट पंजाब हर्याना में कोल्डे यूपी समित इन राजों में होगी बारिश देशवर में इस वक्त सर्दी का सित्म जारी है सुबह सुबह कोहरे के चलते लोगों को परिशानियां बहुत जादा बढ़ गई है मौसम विबाक के अनुसार अगले दो दिनों में पंजाब हर्यान में कोल्डे की सित्य होने की समभावना है इसके अलाबा हिमाचल प्रदेश में 31 दिसंबर को बरफवारी की समभावना जताई गई है दिल्ली NCR में कोरे के चलते लोगों को कई दिक्कतों का सामना करना पड़ा है मौसम विबाक के मताबिक आज राजदानी दिल्ली में ठंड बढ़ने जा रही है जिसके साथ ही यहां कोल्ड वेव का भी अलर्ट है उतर प्रदेश, मद्य प्रदेश, 36 गर, तमिलनाडू और केरल में कल से दो जनवरी तक हलकी से मद्यम बारिश की समभावना जताई गई है आंचलिक विग्यान केंदर के बरिष्ट मौसम बाइग्यानिक मौमन दानिश ने बताए कि मौसम में पश्मी विक्षोप का असर बना हुआ है इसके कारण नमी की अधिक्ता और हलकी शीदलर भी है इसी का नतीज़ा है कि घना कोरा चारा है अभी है किरम जारी रहेगा कई जिलों में दरश्टा 50 मीटर से भी कम होने का भी संबावना है उन्होंने कहाए कि अगले दो दिनों में मद्यपर्देश से शटे कुछ जिलों में हलकी बरिष के असार बन रहे है बरसात का असर कई जिलों पर पढ़ेगा दो जन्वड़ी के बाद हलकी दूप निकलने की उमीद है मत्य परदेश में 31 दिसंबर को कई हिस्सों में बारिष के साथ ओले गिरने का अनुमान है मौसम विबत के मताबिक बारिष के ये सिलसला दो जन्वड़ी तक चलेगा और इससे परदेश में ठंड का कहर बढ़ने वाला है असल में बारिष का ओले गरने की बज़े से पशिमी बिक्छोप का प्रवाव है जिससे 31 दिसंबर से 2 जन्वड़ी तक उज्जैन, गौालियर और चंबल संभाग समेत प्रदेश के कई शहरों में बादल चाय रहने और बारिष होगी यही नहीं बंगल की खाली से निचले इस्तर की पूरवी हवाएं मैदानी इलाकों का रुक कर रही है इसकी बज़े से देश के कई इलाकों में बारिष के आसार बन रहे है मौसम बिबाग ने मद्देप्रदेश और 36 गल में तीन दिन तक मौसम खराब रहने की संभाबना जताई है मौसम बिबाग के मताबिक पहली से तीन जन्वरी के दौरान जिससे मौसम में फिर से परिवर्दन देखने को मिलेगा इस दौरान पूर्वी राजिस्थान के जैपूर अजमेर कोटा उदैपूर संभाग में पश्मी राजिस्थान के बीकानेर जोधपूर संभाग में कहीं कहीं बारिष की आसार है वही एक जन्वरी को भी जैपुर, उदैपुर, कोटा, बीकनेर, अजमेर और भरतपुर में वारिश के साथ नए साल की शुरुआत होनी की उमीद है बिहार में अगले चार दिनों तक बारिश की संभाबना मौसम बिजयान केंदर ने पश्यमी विक्षोप के सक्री होने के करण एक जन्वरी शे शाम पलामु साहिद जहर गंड के पश्यमी इलाके में हलके से मध्यम दर्जे की बारिश होने का अनुमान लगाया है पलामू से चला ये बादल दो जन्वरी को शाम तक रांची वा असपास के इलाके में छा जाएगा इस रांची के कई इलाकों में गरजन के साथ हलकी बारिश हो सकती है तीनवा चार जन्वरी को धारगंड में हलकी से मर्दिम दर्जे की बर्शाथ हो सकती है आशा करते ही यह जनकारी आपको पसंद आई होगी मौसम की ताज़ा अफडेट पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें धन्य बाद